आदिवासी समुदाय से भारत के पहले बिशप कार्डिनल तेलेस्फोर प्लासिडस टोपो का पार्थिव शरीर मंगलवार को रांची के सेंट मेरी केथेडरल लाया गया टोपो के पार्थिव शरीर को कैथेडरल में रखा गया है ताकि लोग उन्हें अंतिम शद्धांजली दे सकें चार अक्टोबर को लंबी बिमारी के बाद टोपो का 84 साल की उम्र में निधन हो गया था I remember him as a father, as a mentor and as a guide. He gave me chance to work for the Adivasi people. And between the two of us, there was a very strong bond. A bond of love for the poor. He loved the poor, I love the poor, so does our Archbishop of now. And this is the bond that makes us work. That is my fondest memory of him. कार्डिनल के पार्थिर शरीर को अर्स्पतार से सेंट मेरी कैथेडरल तक ले जाने के लिए सैक्रो लोगों ने 27 किलोमीटर तक लंबा जुलूस निकाला. लोगों के अंतिम दर्शन के लिए कार्डिनल के पार्थिर शरीर को कैथेडरल में रखा गया है. बुद्वार को उन्हें दफनाया जाएगा. बुद्वार को